Mishra again. How are you doing? I hope you all are doing super. तो लास्ट वीडियो हमने जहाँ पे छोड़ा था, आज हम वहीं से स्टार्ट करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने आर्टिकल्स पढ़े थे, पार्ट्स ऑफ स्पीच हमने स्टार्ट किया था और मैंने एक जनरल स्ट्रक्चर आपको दिया था सेंटेंस का। उसमें मैंने आपको बताया था कि कोई भी सेंटेंस अगर हम लिखते हैं तो उसका स्ट्रक्चर होता है, इसमें आर्टिकल्स पहले आते हैं और फिर मैंने बताया था कि कौन-कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच किस-किस जगह पे आने चाहिए। तो मैंने आर्टिकल का पार्ट वन बनाया था, उसमें मैंने बताया था इनडिफिनिट आर्टिकल्स और उसके यूजेस बताए थे। आज मैं बताऊंगा आपको डेफिनिट आर्टिकल्स जो द होता है और उसके यूजेस के बारे में। पहली बात, इसे डेफिनिट आर्टिकल क्यों कहते हैं? क्योंकि ये किसी डेफिनिट ऑब्जेक्ट को डिफाइन करने के लिए यूज होता है। डेफिनिट मतलब कि जो स्पेसिफिक हो, जो पर्टिकुलर हो, ठीक है। अब हम इसके यूज की तरफ बढ़ते हैं। तो द के बारे में एक चीज़ बिल्कुल गांठ बांध लीजिए कि आपको जो भी चीज़ स्पेशल दिखे, स्पेसिफिक दिखे, उसके पहले आपको द लगा देना है। हाँ, कुछ एक्सेप्शंस हैं जहाँ पे द नहीं लगाए जाते। बहुत से लोग हर जगह द का यूज़ करते हैं, बट नहीं, ये गलत है। कुछ ऐसी ही जगह है जहाँ पे द का यूज़ करते हैं और कुछ जगह है जहाँ पे द का यूज़ नहीं करते। तो इस वीडियो में हम दोनों चीज़ें जानेंगे, कहाँ द का यूज़ करना चाहिए, कहाँ नहीं करना चाहिए। बट एक बार एकदम रिमाइंडर डाल लीजिए कि जहाँ भी आपको कोई चीज़ स्पेशल दिखेगी वहाँ पे आपको द का यूज़ करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यूजेज इसकी कहाँ कहाँ यूज़ होता है? For a well known object, जो भी चीज़ वेल नोन होती है, जानी मानी ऑब्जेक्ट होती है उसके लिए। जैसे ताजमहल, ताजमहल जाना माना मॉन्यूमेंट है, बहुत फेमस बिल्डिंग है, one of the seven wonders in world. इसके बाद द गंगा, जानी मानी रिवर है। द हिमालयाज, जाना माना माउंटेन रेंज है। द रामायणा, जानी मानी रिलीजियस बुक है। एंड द पैसिफिक ओशियन, ये भी जानी मानी ओशियन है, हम सबको जानते हैं, ये वेल नोन है, इसके लिए हम इसके आगे द का यूज़ करते हैं। फिर मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ, अगर आपको कोई भी चीज़ स्पेशल स्पेसिफिक दिखती है तो द का यूज़ हमें करना है। नेक्स्ट तरफ बढ़ते हैं, फॉर स्पेशल और unique kind of objects. Unique kind of objects का मतलब होता है जो चीज़ अपनी किस्म की एक ही हो, जो पूरे यूनिवर्स में एक ही हो। जैसे the sun, the moon, the earth, ये अपने काइंड में अपनी किस्म की एक ही है, ये बहुत ही स्पेशल कैटेगरी है इनकी। आई होप समझ गए आप। फिर to generalise a whole class और ग्रुप, जब हम किसी ग्रुप को, किसी क्लास को जनरलाइज करते हैं, मतलब सामान्यतः उनके बारे में बात करने लगते हैं, तो उनके पहले द यूज़ किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल है, the dog is a faithful animal, dog कुत्ता एक वफादार जानवर होता है। तो द डॉग का मतलब मैं सिर्फ एक डॉग के बारे में नहीं बता रहा हूँ, मैं डॉग के यहाँ क्लास को, पूरे डॉग्स को बता रहा हूँ कि ऑल डॉग्स आर फेथफुल, सारे कुत्ते फेथफुल होते हैं।
Before an adjective without noun, ये चीज़ थोड़ा ध्यान से देखिएगा। Before an adjective without noun, ऐसे एडजेक्टिव के पहले द का यूज़ करते हैं जिसमें नाउन नहीं होता। जैसे एग्जांपल देखिए, the rich should help the poor. अब यहाँ पे रिच का मतलब धनी लोगों से है, सिर्फ धनी से मतलब नहीं है। रिच का मतलब है रिच पीपल्स, धनी लोगों का, और पुअर का मतलब है कि गरीब लोगों से। तो इसका क्या मतलब हुआ, the rich should help the poor, धनी लोगों को गरीबों की मदद करनी चाहिए। तो ये एडजेक्टिव इसमें नाउन नहीं है, मैंने कहीं भी पीपल नाम नहीं लिया, बट ये उसी को डिफाइन कर रहा है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, Before superlative degree and ordinals. जो लोग ग्रामर थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं उन्हें पता होगा कि सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है। जब आप एडजेक्टिव में डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है। बट हाँ, अगर आपको नहीं पता, जो ये वीडियो देख रहे हैं अगर उन्हें नहीं पता तो डोंट वरी, आने वाली वीडियोस में मैं इस सबको इन्वॉल्व करता जाऊंगा, एब्जॉर्ब कर दूंगा, आप अच्छे से जान जाओगे सुपरलेटिव डिग्री क्या होती है। सुपरलेटिव डिग्री हल्का सा मैं इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। सुपरलेटिव डिग्री वो डिग्री होती है जब किसी नाउन या प्रोनाउन को हम एक ग्रुप में सुपर बताते हैं, मतलब वो सबसे अच्छा भी हो सकता है या सबसे वर्स्ट भी हो सकता है, सबसे ख़राब भी हो सकता है, जब हम किसी ग्रुप में बात करते हैं, ठीक। और ऑर्डिनल्स का मतलब होता है जब हम ये बोलते हैं ना फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, इन्हें हम ऑर्डिनल्स बोलते हैं। ऑर्डिनल्स ऐसे वर्ड्स को कहा जाता है, ऐसे डिटरमाइनर्स को जो पोजीशन बताते हैं किसी चीज़ की, first position, second position, third position. इन सारी चीज़ों के पहले हमें द लगाना चाहिए, द जरूर आना चाहिए। जैसे she is the best student of class, she is the best, best superlative degree है कि वो क्लास की सबसे अच्छी स्टूडेंट है, तो बेस्ट आपका सुपरलेटिव डिग्री ऑफ कंपैरिजन है और उसके पहले हमने द का यूज किया हुआ है। अब इसके बाद he is the first boy admitted here, he is the first. देखिए फर्स्ट मैंने बताया ना ऑर्डिनल्स होते हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड, फर्स्ट के पहले द का यूज किया गया है तो वो पहला लड़का है जो यहाँ पे एडमिट किया गया। अब आगे बढ़ते हैं, as adverb in comparative degree. अगर कॉम्पेरेटिव डिग्री में कोई वर्ड एडवर्ब की तरह यूज़ किया जा रहा है तो उसके पहले हम द लगाते हैं। अगर कॉम्पेरेटिव डिग्री को एडवर्ब की तरह यूज़ करते हैं तो उसके पहले भी लगाते हैं। अब फिर आप कॉम्पेरेटिव डिग्री में कंफ्यूज हो रहे होंगे, जिन्होंने नहीं जानते हैं कॉम्पेरेटिव डिग्री, हल्का से इंट्रोड्यूस कर देता हूँ। जब दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में हम कोई कंपैरिजन करते हैं, दो लोग या दो वस्तुओं के बीच में जब हम कंपैरिजन तुलना करते हैं, वहाँ हम कॉम्पेरेटिव डिग्री यूज़ करते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है the more you read the more you learn या द मोर you know. आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतना ही ज़्यादा सीखोगे।
इसके बाद है using proper noun as common noun. जब प्रॉपर नाउन को कॉमन नाउन की तरह यूज करते हैं वहाँ भी हम द का यूज करते हैं। देखिए एग्जाम्पल इसका, Kashmir is the Switzerland of India, Kashmir Bharat का स्विट्जरलैंड है। या कभी-कभी आपने एक एग्जाम्पल देखा होगा, Kalidas is the Shakespeare of India. देखिए वैसे तो यूजुअली प्रॉपर नाउन्स के पहले द का यूज़ नहीं करते, बट कहाँ करते हैं, जब हम प्रॉपर नाउन्स को कॉमन नाउन की तरह करते हैं। हम कश्मीर को स्विट्जरलैंड की तरह मान रहे हैं कि कश्मीर इंडिया का क्या है, स्विट्जरलैंड है। और विद ऑल एंड बोथ, जब आपको कहीं ऑल एंड बोथ ये दो वर्ड्स दिखे, मतलब इसके पहले हमें द का यूज़ करना है। Example, all the man came, सारे लोग आए, and both the boys were playing, और सारे बच्चे खेल रहे थे। तो आई होप इतनी वीडियो आपको समझ में आ गई। अब हमें एक चीज़ और जाननी है, यूज़ तो हमने जान लिया, बट सबसे इम्पॉर्टेंट बात होता है द जानने के बारे में। सबसे इम्पॉर्टेंट हिस्सा, सबसे इम्पॉर्टेंट जो सेक्शन है वो है omission. omission का मतलब लोप, कहाँ यूज़ नहीं करना है। तो अभी तक हमने यूज़ तो देख लिया, बट सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है that is omission. Omission का हिंदी होता है लोप, मतलब कि आर्टिकल्स को कहाँ यूज़ नहीं करना है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है जानने के लिए। हर जगह यूज़ नहीं करते, कुछ ऐसी स्पेसिफिक जगह है जहाँ यूज़ नहीं होता। तो देखते हैं पहला, पहला है proper noun. Usually before proper noun material noun, और इन दोनों के साथ मैंने ब्रैकेट में लिखा है यूजुअली मतलब सामान्यतः, प्रायः हम इसके साथ यूज नहीं करते। एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन, और एक बात याद रख ली, एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ तो कभी यूज नहीं करते। प्रॉपर नाउन मटेरियल नाउन के साथ अक्सर यूज नहीं करते। अभी मैं बताऊंगा कि वो अक्सर के अलावा कौन से एक्सेप्शन अपवाद है जहां यूज कर सकते हैं, और एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ कभी भी यूज नहीं करते। देखिए example, he is going to the Calcutta, ये गलत एग्जाम्पल है। कोलकाता एक प्रॉपर नाउन है, एक जगह का नाम है, तो इसके पहले हम द यूज नहीं करेंगे। चलिए मैं इसको इरेज कर देता हूँ। अब ये आपका जाके करेक्ट बना, होपफुली आप समझ गए। Honesty is the best policy, ये आपका करेक्ट सेंटेंस है। अगर मैं यहाँ पे दी ऑनेस्टी कर दूँ, नहीं, दैट्स इनकरेक्ट। हाँ ये छूट गया, sorry. Gold is a precious metal, सोना एक प्रीसियस बहुत मूल्यवान धातु है। अगर मैं द गोल्ड कर दूं तो वो गलत होगा। क्यों गलत होगा? क्योंकि मटेरियल नाउन्स के पहले हम आर्टिकल्स को यूज़ नहीं करते। अब चलिए मैं वो बताता हूँ कि यूजुअली के अलावा हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं। अगर प्रॉपर नाउन है तो किस प्रॉपर नाउन के पहले द यूज़ कर सकते हैं, अगर मटेरियल नाउन है तो कहाँ मटेरियल नाउन के पहले द यूज़ करते हैं। जैसे बाय द वे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, शाहरुख खान।
तो ऐसा तो है नहीं कि शाहरुख खान सिर्फ बॉलीवुड वाले ही शाहरुख खान है, बहुत से लोगों के नाम शाहरुख खान होंगे। बट जब मैं बात करता हूँ बॉलीवुड वाले शाहरुख खान की, तो हम उसके पहले द यूज़ कर सकते हैं, उनके नाम के पहले हम द यूज़ कर सकते हैं, दी शाहरुख खान। इसका मतलब हुआ कि दी शाहरुख खान का मतलब हम बॉलीवुड वाले किंग खान बादशाह की हम बात कर रहे हैं। तो वहाँ पे वो स्पेशल केस बन गया। मैंने बताया था आपको पहले भी वीडियो के साथ में कि जहाँ आपको स्पेशलिटी दिखे वहाँ आपको द यूज़ कर देना है। तो द शाहरुख खान हम कब यूज़ करेंगे? जब हम स्पेसिफिक बॉलीवुड वाले शाहरुख खान की बात करेंगे। तो अब मटेरियल नाउन के पहले द कहाँ यूज़ करते हैं? जैसे मान लीजिए, सपोज करिए कि मैंने एक रिंग पहनी है जो कि गोल्ड की है, एक्चुअली में मैंने पहनी नहीं है। आप इमेजिन करिए कि एक रिंग है और मैं कहता हूँ कि the gold of my ring is very precious, very expensive. तो मैं कह रहा हूँ कि दो जो सोना मेरे अंगूठी की है ना, the ring of my, the gold of my ring is expensive, ये महंगी है। तो मैंने अभी स्पेसिफिक बताया कि मेरे अंगूठी की जो घड़ी, सॉरी सोने हैं वो महंगी है। तो यहाँ पे मैंने द गोल्ड यूज़ किया। यहाँ पे द गोल्ड यूज़ करना गलत है क्योंकि हम कॉमनली यूज़ कर रहे हैं, सारे सोने की हम बात कर रहे हैं। तो आई होप आप समझ में आ गया। और एब्स्ट्रैक्ट नाउन के पहले कभी भी यूज़ नहीं करते, कभी भी। द हैप्पीनेस गलत है, द सैडनेस गलत है, दी ऑनेस्टी, सारे वर्ड्स रॉन्ग हैं। द और एब्स्ट्रैक्ट नाउन के पहले यूज़ नहीं करते। नेक्स्ट बढ़ते हैं, कॉमन नाउन्स वाइडेस्ट सेंस। अगर कोई कॉमन नाउन वाइडेस्ट सेंस, बहुत फैला, बहुत व्यापक जिसको कहते हैं, बहुत दूर तक की सेंस रखता हो, बहुत दूर तक की सोच रखता हो, तो वहाँ पे हम कॉमन नाउन की यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैन इज मॉर्टल। अब यहाँ पे सिर्फ मैन, सिर्फ आदमी की बात नहीं हो रही, सारे ह्यूमंस की बात हो रही है कि इंसान नश्वर है। मॉर्टल का मतलब नश्वर है, जो नष्ट हो जाता है कभी ना कभी। एक हमारी भी एक एक्सपायरी डेट है दवाइयों की तरह, सबका एक फिक्स डेट है कि वो इस दिन जाके मरेगा। तो मैन इज मॉर्टल, इंसान नश्वर है। तो यहाँ पे मैन का मतलब सिर्फ मेल जेंडर से नहीं है, हमने सबने सभी इंसान को वो किया। अगर मैं द मैन कर दूं तब तो मैं किसी स्पेसिफिक की बात कर रहा हूँ, नहीं तब वहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा। चलिए next, some nouns like school. कुछ नाउन्स होते हैं, देख लीजिए, school, college, university, temple, hospital, ऐसे नाउन्स जो होते हैं इनके पहले द का यूज़ नहीं करना चाहिए, कभी भी इनके पहले द का यूज़ नहीं करना चाहिए। आइए देखते हैं क्यों नहीं करते हैं। ही गोज टू स्कूल, वह स्कूल जाता है। हम स्कूल क्यों जाते हैं? हमारा पर्पस क्या होता है, उद्देश्य क्या है? पढ़ने के लिए जाते हैं। तो अगर जितने नाउन्स का मैंने नाम लिया, school, college, university, temple, hospital, अगर हम अपने पर्पस को, अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए जाते हैं तो इनके पहले द का यूज़ नहीं करना है। अगर एक अपवाद है इसमें, अगर हम स्कूल, जैसे मान लीजिए मैं स्कूल जा रहा हूँ पढ़ने के लिए, तो इसके पहले मैंने बताया द यूज़ नहीं करना। बट अगर मैं स्कूल जाता हूँ किसी और काम के लिए, किसी और पर्पज़, किसी और उद्देश्य के लिए जाता हूँ, तो मैं उसके पहले द लगाऊंगा। जैसे ही गोज टू स्कूल, वह स्कूल जाता है, मतलब कि पढ़ने जाता है, कोई आर्टिकल यूज़ नहीं हुआ। My father went to the school, my father went to the school to see the result, मेरे पिता स्कूल गए रिजल्ट देखने के लिए। टू द स्कूल, अब मैंने स्कूल के पहले देखिए द यूज़ किया हुआ है। क्यों यूज़ किया है? क्योंकि अब हम अपने उद्देश्य से हट के काम कर रहे हैं, हम दूसरे उद्देश्य के लिए चले गए, दूसरा पर्पस था हमारा, रिजल्ट देखने का पर्पस था। आई होप आपको इतनी बात समझ में आ गई। अब नेक्स्ट और भी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे द का यूज़ नहीं करते। किसी भी डिजीज़, मतलब कि बीमारियों के पहले, रेगुलर मील्स जो हम लगा, जो रेगुलर खाना खाते हैं, जैसे डिनर, लंच, ब्रेकफास्ट, स्पोर्ट्स, किसी भी खेल के पहले यूज़ नहीं करते। डेज, मंथ्स, सीजन्स, किसी भी दिन के पहले यूज़ नहीं करते। संडे मंडे इसके पहले द यूज़ नहीं होता। जनवरी फरवरी इसके पहले द यूज़ नहीं होता। विंटर, समर, ऑटमन, इन सब के पहले द का यूज़ नहीं करते हैं। अब इसमें एक्सेप्शन है, दो अपवाद हैं। एक्सेप्शन का मतलब ये बिगड़ैल बच्चे हैं जो इस रूल को फॉलो नहीं करते हैं। तो दो वो कौन-कौन से हैं? द मम्प्स, जिसे कंठमाला का रोग कहते हैं। गले में हमारे लंग्स में जब लार्वा वाली हमारी बीमारी होती है, लार वाली, सलाइवा वाली, तो गले में एक बीमारी होती है, डिजीज़, उसको मम्प्स बोलते हैं। और दूसरी बीमारी है मीज़ल्स, जिसको खसरा बोलते हैं। तो द मीज़ल्स और दी मम्प्स, ये दो ऐसी बीमारियां हैं जिनके पहले हम द यूज़ करते हैं। मैं फिर एक बार बता देता हूँ, अगर आपको कोई भी बीमारी भी अगर स्पेशल दिखती है तो उसके पहले हम द का यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी जो चल रही है कोरोना वायरस, इसके पहले हम द का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी को बताएं द कोरोना वायरस, मतलब कि 2020 में जो हमारी फैली थी, जो बीमारी फैली थी, मैं उसके बारे में बता रहा हूँ। तो आई होप इतनी बात आपको समझ में आएगी। एक पॉइंट और है, चलिए देखते हैं। किसी भी लैंग्वेज के पहले, किसी भी लैंग्वेज के पहले द का यूज़ नहीं करते, और किसी भी सब्जेक्ट के पहले। अगर आप कोई विषय पढ़ रहे हैं, कोई लैंग्वेज बोल रहे हैं, तो उसके पहले कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं होता। चलिए, जैसे मैंने बोला इंग्लिश, हम इंग्लिश पढ़ रहे हैं, तो English is a language, English language है, इंग्लिश आपका सब्जेक्ट भी है।
तो अगर मैं इसके पहले द यूज़ कर दूं, क्या गलत होगा? नहीं, गलत नहीं होगा। मैं बताता हूँ क्यों गलत नहीं होगा। इंग्लिश एक लैंग्वेज है और एक सब्जेक्ट भी है। मैंने बताया कि इसके पहले द यूज़ नहीं करना है। अगर आप द यूज़ कर देते हो, अगर मैं बोल देता हूँ दी इंग्लिश, तो भी ये गलत नहीं है। अगर किसी लैंग्वेज के पहले हम द यूज़ कर देते हैं तो वो उस कंट्री के लोगों को रिप्रेजेंट करता है। इंग्लिश किस लोगों को कहते हैं? इंग्लैंड में रहने वाले लोगों को। तो इंग्लिश कौन हो गए? ब्रिटिशर्स हो गए, जो इंग्लिश बोलते हैं, यानी कि दी इंग्लिश। दी इंग्लिश का मतलब हो गया मैं ब्रिटेन के, इंग्लैंड के लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। एक और लैंग्वेज चलिए बोलता हूँ, जैसे फ्रेंच हो गई। और फ्रेंच के पहले द नहीं लगाएंगे अगर वो लैंग्वेज को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर कहीं द लगा हुआ है दी फ्रेंच, मतलब कि वो फ्रांस के लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है। एक बात और, अब omission हमने देख लिया, यूज़ भी देख लिया। एक और इम्पोर्टेंट जगह होती है, बहुत से लोग द को बार बार यूज़ करते हैं, रिपीट कर कर के यूज़ करते हैं। तो अब हमें देखना है रिपीटेशन, कहाँ दोबारा यूज़ करना है द को, कहाँ द को दोबारा यूज़ नहीं करते, ये भी बहुत ज़रूरी है। चलिए देखते हैं उसे। तो रिपीटेशन, कहाँ द का दोबारा यूज़ करना है, कहाँ यूज़ नहीं करना, ये देखते हैं। तो पहला है used before the first adjective if, bracket में है if two adjective qualify one noun. अगर दो एडजेक्टिव्स हैं, एडजेक्टिव, अगर आप ये पहली बार वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको ग्रामर के एडजेक्टिव नहीं पता तो डोंट वरी, आने वाली वीडियोस में मैं बार बार कह रहा हूँ, मैं इंक्लूड करूँगा। एडजेक्टिव थोड़ा सा बता देता हूँ। एडजेक्टिव वो वर्ड्स होते हैं जो नाउन को क्वालिफाई करते हैं, उनकी क्वालिटी बताते हैं। अगर दो एडजेक्टिव किसी एक ही नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं, उसी की विशेषता बता रहे हैं, तो द का यूज़ हम सिर्फ किसके पहले करेंगे, पहले वाले एडजेक्टिव की तरह। जैसे एग्जाम्पल देखिए, the red and white flower, ये रेड और वाइट दो कलर है ना, और ये फ्लावर को क्या कर रहे हैं, डिस्क्राइब कर रहे हैं, क्वालिफाई कर रहे हैं। तो दो एडजेक्टिव एक ही फ्लावर को क्या कर रहे हैं, क्वालिफाई कर रहे हैं। दैट्स वाई सिर्फ मैंने पहले वाले एडजेक्टिव पहले द लगा दिया, ठीक है। मतलब कि the red and white flower मतलब कि लाल और सफ़ेद फूल, एक ही फूल है उसमें दोनों कलर हैं, रेड भी है और वाइट भी है। अगर use before both adjective if they qualify different noun, अगर यही दोनों एडजेक्टिव अलग अलग नाउन्स को क्वालिफाई करने लगे, दो अलग अलग नाउन्स को क्वालिफाई करने लगे, तो हम द दोनों के पहले यूज करेंगे। जैसे the red and the white flower, अब यहाँ पे दो फूल हो गए, दी रेड एक लाल फूल है एंड दी वाइट और एक सफ़ेद फूल है, दो फूल हो गए। सेम कहानी यहाँ भी आती है, बस हमें एडजेक्टिव की जगह पे नाउन को रख देना है और नाउन की जगह पे एडजेक्टिव को बस रिप्लेस कर देना है, इंटरचेंज कर देना है।
Use before the first noun, पहले नाउन के पहले यूज़ करेंगे अगर दो नाउन एक ही एडजेक्टिव को करते हैं। अगर दो नाउन की विशेषता कोई एक ही एडजेक्टिव बता रहा है तो सिर्फ हम पहले वाले नाउन के पहले द लगा देंगे। जैसे the secretary and manager has come, एक ही इंसान है जो सेक्रेटरी भी है और मैनेजर भी है, एक ही इंसान को दोनों पोस्ट मिली हुई है, वो सेक्रेटरी भी है और मैनेजर भी है, तो मैंने सिर्फ पहले वाले नाउन के पहले लगा दिया। अगर फिर से दो नाउन, अगर दो, अगर ये जो दो पोस्ट मैंने बताया सेक्रेटरी मैनेजर, अगर दो अलग-अलग लोग हैं तो मैं फिर से वही कहानी जो हमने एडजेक्टिव वाले में पढ़ा इन दोनों के पहले लगाएंगे। जैसे the secretary and the manager, oh sorry यहाँ पे आई माई बैड गलती हो गई, the secretary and the manager अब हैव कम, यहाँ पे हैज़ मैंने इसलिए लगाया क्योंकि एक ही इंसान को रिप्रेजेंट कर रहे थे, दैट्स वाई मैंने हैज़ का यूज़ किया। अब ये दो अलग-अलग लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दैट्स वाई मैंने हैव यूज़ किया। तो आई होप आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी, आप अच्छे से देखिएगा। एक बार फिर रिवाइज़ कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा। <clears throat> सबसे पहले हमने यूज़ पढ़ा, कहाँ यूज़ करते हैं, बहुत सी जगह मैंने देखी। फिर मैं बताता हूँ एक बार और, अगर आपको कोई चीज़ स्पेशल दिखती है, पर्टिकुलर दिखती है, स्पेसिफिक, तो उसके पहले हमें द लगा देना है। वेल नोन चीज़ों के पहले जो चीज़ जानी मानी है। फिर हमने देखा कि जो अपनी ही किस्म की एक है, सन मून अर्थ, इनके पहले द लगाते हैं। फिर बहुत सी जगहें देखी। फिर मैंने आपको बताया कि द का यूज़ कहाँ नहीं करना, omission, लोप मैंने बताया कहाँ यूज़ नहीं करते। कुछ जगहें मैंने बताई जैसे प्रॉपर नाउन्स, मटेरियल नाउन, आवश्यक नाउन, इनके पहले यूज़ नहीं करते। फिर हमने देखा रिपीटेशन, कहाँ दो बार यूज़ करते हैं आर्टिकल का, कहाँ दोबारा यूज़ नहीं करते। तो आई होप आपको आज की वीडियो समझ में आई है। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, अगर आपको इस चीज़ की रिटर्न मटेरियल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम की लिंक दी हुई है या मेरे WhatsApp का नंबर भी है, आप मुझे कांटेक्ट करके पीडीएफ इसका ले सकते हैं। That's all, thank you, have a good day.